लगभग देड़ महिने का समय हमारे लिए बहुत महित्पून होगा इसमें नो या दस को जो भी मुस्लिम धर्मगुरू गोशित करेंगे उस दिन उनकी बकरीद का कारिकरम संपन होगा पुरे प्रदेश के अंदर और 14 जुलाई से लेकर के लगभग श्रावन उनिमा तक यह पड़ेगा 12 अगस्त को रक्षा बंदन का परूब भी पड़ेगा प्रतेक सोंबार के साथ साथ जिस दिन महा सिवरात्तरी का अईजन होगा उस दिन सभी देवालियों में भी भीड़भाड होगी 31 जुलाई से लेकर 12 अगस्त तक अयोध्या का सावन मेला भी है 2 अगस्त को नाग पंचिमी का भी परूपड़ेगा और 31 जुलाई से 9 अगस्त के बीच में मोहर्रम भी है तेके सभी आयोध्यन एक दोसे के साथ जुड़ेवे हैं मोहर्रम के दोरान 33 अगस्त को पड़ेगा चतुर्त सोंबार 8 अगस्त को पड़ेगा रक्सावंदन कायोध्यन भी इस दोरान है और स्रावन पूनिमा 12 अगस्त को पड़ेगी ये नागपंच में रक्सावंदन और जो तीन सोंबार भी दो सोंबार भी इस दोरान पड़ेंगे इस दिश से इसकी कारयोशना बनाने के लिए जो हम लोगों ने धर्म गुरुवों के साथ संबाद बनाने की कारवाई को इभिन आउसरों पर अपनाया है या जॉइन मजिस्टेट हैं उनके माध्यम से भी या जो पूप जलादी कारी करण हैं ये लोग भी संबाद बनाए अच्छा होगा अलग-अलग धर्म गुरुवों के साथ समाज के मानिंदों के साथ में जिनकी समाज में अपनी एक पकड़ होती है जन परतिनिधियों के साथ संबाद बनाना उनकी कदिविधियों पी भी निगाह रखना नजर रखना ऐसे ही जो एडिस्टनल एस्पी और एडियम अस्तर के अधिकारी हैं वे लोग भी अपने इस कारिक्रम को करें और जन पर अस्तर पर जिलादिकारी और पुलिस अधिक्सकों को भी संबाद के इस कारिक्रम को आगे बढ़ाना होगा यह सुनिश्चित करें क्योंकि यह सारे कारिक्रम पढ़ेंगे और 15 अगस्त को स्वत्मत्रता दिवस का कारिक्रम भी होगा जो बात जोंकि अम्परित महत्सो है आजादी का इस आउसर पर कुछ विसेश आयोजन होंगे उन आयोजनों के साथ पुरा प्रदेश तो जितने भी ऐसे तत्व हैं जो एंटी सोसल हैं एंटी नेशनल हैं वे कुछ न कुछ गड़वड़ी करने का प्रियास करेंगे माहोल को खराब करने का प्रियास करेंगे इसलिए सतरक्ता और साउधानी इसके लिए संबाद हमारा महत्वकून है और संबाद के माध्यम से इसके समाधान का रास्ता निकालना इसकी समिक्सा रेंज अस्तर पर, कमिस्नरी अस्तर पर, जौन अस्तर पर निरंतर होती रहे परो और तेवार कोई भी हो सासन की जम्मेदारी बनती है वहाँ पर सुविधा देना और सुरक्सा का बेहतर माहूल देना कोई भी परो और तेवार हो परंप्रागत तरीके से हो परंप्रा से हटकर कुछ भी हम न होने दें आयोजकों के नाम नोट करें आयोजकों से हम लोग एप्लिकेशन चरूर लें और उनसे सुनिस्चित जरूर कराएं हमने ग्रह विभाग को भी मैंने एक परफॉर्मा उपलब्द करवाया था कि उसे हर एक जन्पत में उपलब्द कराएं उसी के माद्यम से अनुमती भी सुनिस्चित कराएं सरतें जोड़िये उसमें कि वह कहीं भी सांति को भंग करने वाली बिवस्ता कोई भी ऐसा बयान नहीं देंगे कोई भी ऐसा कारें नहीं करेंगे जिसे सांति बिवस्ता भंग होती हो या किसी जाती मत मजभ वर्ग संपरदाय या किसी भी अन्य उसकी भावनाएं आहत होती है कोई भी इस प्रकार की बयानबाजी नहो इस पर ध्यान देने के लिए हमें जहां बिवस्ताद बनानी पड़ेगे वहीं साथे साथ हम इस बात को सुनिशित करेंगे बकरीद के लिए मुस्लिम धर्म गुरूँं के साथ और इस आयोजन के साथ जुड़ेवे जितने भी लोग होंगे उन सभी के साथ हमें संबाद बनाना होगा कावड यात्रा के लिए भी हमें कावड संगों के साथ कावड संग हैं बनेवे हर एक जगे उन से भी संबाद बनाना पड़ेगा अगर हम उसी अस्तर पर संबाद बनाएंगे तो बाद में जब भीड इकटी होती है तो उस समय समस्या नहीं खड़ी होती है तब ये कारिकरम एक रूटीन का हिस्सा बन जाता है फिर उसमें कोई समस्या पैदा नहीं होती है इसलिए उन सभी चीजों को हमें पहले से ही एक संबाद बना कर करना होगा मोहरम के असर पर भी मोहरम से जुड़े वे जो अलग-अलग ताजिया लेकर के जाते हैं उनके साथ पहले से संबाद होना चाहिए कहीं भी कावड यात्रियों का और मोहरम के जलुस आपस में टकरानी की नौबत नाने पाए इसके लिए पहले से रूट तयार कर लेना पहले से सुनिश्चित करना कि किसी की भावनाएं आहद भी नहो और दोनों कारिक्रम संपन्न हो जाएं प्रंप्रा का उलंगन भी कहीं नहो इस बात को सुनिश्चित करेंगे रिस पर हम लोग पहले से ही ध्यान देंगे जिससे कहीं भी कोई बात नहो दूसरा नगर विकास के द्वारा और पंचायती राजविभाग के द्वारा स्वच्चिता को सेनिटाइजेशन को जहां प्रात्मिक्ता के आधार पर आगे बढ़ाना होगा वेसे वी संचारी रोक नियंतन का एक कारिक्रम पहली जोलाए से चलना है स्वच्चिता सेनिटाइजेशन उसका प्रमुक पार्थ है इसको हम विसे इस रूप से एक अभिहान की रूप में लें बकरीत के दिन कुरमानी जहां होगी बस सारजुनिक अस्तल नहीं होगा जो निर्धारित अस्तल और पहले से चली आरी वहीं पर होगा हम सुनिश्चित करें कि ये अस्तान कोई सड़क कोई चोराहा या कोई ऐसा सारजुनिक पार्क या कोई अस्तल नहो जहां को लेकर के नावस्चिक विवाद हो और कुरमानी के बाद जो भी वहाँ पर सॉलिड वेस्ट पड़ा हो उन सब को निस्तारण करनी की भी विवस्ता की जानी चाहिए चाहिए वहाँ आयुचक करें चाहिए वहाँ नगर निका या पंचैदी राज विवाग से जुड़े वे लोग करें इस विवस्ता को पहले से सुनिस्चित होना चाहिए कि कुरमानी के ततकालवाद उसकी सफाई की विवस्ता भी हो जाए जिससे गंदगी न होने पाए और वहाँ जो सॉलिड वेस्त आप डालेंगे वहाँ एक ऐसी जगह रखना चाहिए जहां बस्ती से दूर हो नहीं तो बहुत तेज बदबू करेगा उसके बाद तमाम प्रकार की बिमारियां और अन्य संक्रामत बिमारियां वहाँ पर होने क खतरे होते हैं चीजों को सुनिष्शित करेंगे उसको पानी में बहाएंगे भी नहीं यह भी सुनिष्शित करेंगे जल जमाओ नहों कहीं भी नगरिये छेत्र में चायवाह बकरीद से जुडे हुए आयोजन हो कावड यात्रा से जुड़ेवे हो नाग पंचीमी के कारिकरम हो या फिर स्रावन पूर्णिमा के या सावन जो मेला लगता है अयुद्या में कहीं भी जल जमाओं नहो इस बात को भी हमें ध्यान में रखना होगा सुद्ध पेजल की आपूर्टी के ले भी पिसेस विवस्ता देखनी पड़ीगी हम लोग लगातार देख रहे हैं लगातार न्यूश पेपर में अनने जगोँ पर हम लोग इस बात को देखते हैं कि सुद्ध पेजल की आपूर्टी नहीं हो रही है He'll सकता है बरसाथ के से न छोड़ें बच्चे बिमार हो सकते हैं कोई अन्य समस्या खड़ी हो सकती है उस पर हम ध्यान दें स्टीट लाइट की विवस्ता बरसाद के समय में वेसे भी इसके बारे में हमें अलर्ट रहना पड़ेगा नगर निकायों को भी जहां जहां यह आयोजन हो और कावड या पेटोलिंग बढ़ाना पड़ेगा सोसल मीडिया पे नजर रखनी पड़ेगी और कोई भी व्यक्ति भढ़काओ बयान देता है या कोई भी ऐसी बयान बाजी करता है जो सुरक्सा के लिए या किसी समधाय की भावनाओं को आहत करके से भढ़काने की कारवाई कर रहा है त इसमें बिद्दुत की आपूर्ती अनवरत बने जरजर पोल और तार को पहले से हम रिप्लेस कर लें उसका मरमत आधी का काम कर लें जो भी हमें करना हो उसको हम कर लें सडकों की मरमत सुनिस्चित कर लें एक ग्रामिन हो सहरी छेतर की सडके हो जिन सभी समंधित विभागो से हो जिलादी कारी और मंडला युक्तगर्ण इन सब की समिक्सा जनपत अस्तर पर सुनिश्चित कर लें कि कहीं भी और जबाब देई के साथ करवाएं जल जमाओं नहों गंदगी नहों सड़कों में गड़े नहों इन बातों को हम सुनिश्चित करें मीट मचली कावड यात्रा की रूट पर नहों अच्छा होगा अनावस्यक उसके कारण उत्तेजना पैदा हो सकती है या उस रूट पर कोई ऐसा कारे न होने पाए क्योंकि कभी-कभी लोग सरारतन कर देते हैं कि उस रूट पर ही किसी प्रतिवंदित पसू को मार करके फेंग उसके प्रति सतरक्ता बरतनीप से ही है ऐसे ही वहाँ जो कारिकरम जो भी हो प्रमपरागत तरीके से हो कुर्वानी प्रतिवंदित अस्थलों पर नहों या कावड यात्रा भी प्रमपरागत रूड से हटकर जाने की परमिशन हम कता ही न दें और पहले से हम उन सब के साथ स निश्चित करेंगे हर जन्पद में और जहां पर इन सभी कारिकरमों के लिए हो विसेश कंट्रोल लूम के अस्थापना करके निश्चित उसकी वहाँ पर नियमित समिक्सा भी की जानी चाहिए पीस कमेटी की बैठक के बारे मैंने पहले कहा यातायात प्रवंदन के बारे में भी जहां उस्यकों वहाँ पर हमें लोकल अस्तर पर उसकी विवस्ता सुनिश्चित करनी चाहिए अंतर जन्पदिय समन्वे के साथ ही अंतर राज्जिय समन्वे को भी हम प्रात्मिकता दें खास तोर पर पस्यमी उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद से हरिद्वार के बीच में जो कावड यात्रा चलेगी इस कावड यात्रा के रूट में अगर आप देखेंगे तो दिल्ली से, पंजाब से, हर्याना से, राजस्तान से और भी अन्य अस्थलों से काफी बड़ी संख्या में कावड यात्री आते हैं अच्छा होगा उन राज्जियों के साथ हम पहले से संबाद बना ले संबाद बना करके उनको राज्य सरकार के द्वारा क्या-क्या नियम बनाए गए हैं उसके पालन के बारे में उनको बता दें दूसरा जो मैंने पहले भी कहा स्वास्ते अभी भाग में कि जो लोग कोविड से इंफेक्ट होएते सेकिंड वेप के दोरान वहे लोग बहुत लंबा पैदल करने का चलने का प्रियास न करें अनावस्य ग्रूप से उनकी जीवन के साथ खिलवाड हो जाएगा जा रहे हैं तो पानी की विवस्तार सुनिस्शित करें जगे जगे मेडिकल कैम्प भी रहे और किसी भी प्रकार की कोई लापरवाही उन अस्तलों पर न हो इन बातों को हम ध्यान में रखेंगे प्लास्टिक फिरी सभी आयोजन हो किसी भी आयोजन में जब प्लास्टिक को हम लोग उननीस में प्रतिवंदित कर चुके हैं अधर भारत सरकार ने पहली जोलाई से प्लास्टिक पूरी तरह प्रतिवंदित किया है तो हम लोग प्लास्टिक फ्री पूरी बिवस्ता को बनाने का प्रियास करें स्वच्छता का विसेश ध्यान दें कावड़ी महला और पुरुषों के लिए अलग लग ट्वालेट हो प्रियाप्त मातरा में जल्किया पूर्ति वहाँ पर होती रहे ये भी हम इसको देखें और सतरक्ता के लिए सेक्टर स्कीम अभी से हम लागू कर सकेंगे तो ये अच्छा होगा इन सभी कारेक्रमों को गराम पंचायत के लिए हमारा प्रियास होना चाहिए कि गराम पंचायत के सच्वाले में भी स्वतंतरता दिवस के दिन भारत का राष्ट जंडा पहराया जाए नगर निकायों में होना चाहिए हर नगर निकाय के अंदर अच्छा आयोजन होना चाहिए सांस्कृतिक कारेक करिकरम हो स्वतंतरता संग्राम सेनानियों को दूसरा सहीत परिवारों के लोगों को रिटायर्ड जो आर्मी से जुड़े वे जितने भी रिटायर्ड परसन हैं इन सब को बुला करके उनका सम्मान हो सहीत परिवारों को सहीत परिवार सेना से जुड़े हो सकते हैं पैरा मिलि हिए फर एक जगे होना चाहिए अस्थाने अस्तर पर हो सकता आजादी की लड़ाई के दोरान बहुत सारे ऐसे योधा रहे होंगे जो इत्यास के पन्नों में गुम हो गए होंगे अग्यात होंगे लेकिन लोकल अस्तर पर उनका गायन होता है लोकल अस्तर पर लोग कथा के माद्यम से लोग परंप्रा के माद्यम से उनका स्वण करते हैं अच्छा होगा उन गराम पंचायतों में उनकी तस्वीर है तो उस तस्वीर के साथ हम वहाँ पे उन्हें इस औसर पर सरदानजली देने का कारे करें उन्हें नमन करने का कारे करें तेरंगाहो राष्टगान उन सभी गाओं में प्रियासो की गराम पंचायते राष्टगान उस औसर पर वहाँ पर उसे आयुचित करें जिन गाओं में अमभृच सरोवर बन चुके हैं अमभृच सरोवर के तट पर ही ये आयोजन हो सके तो अच्छा होगा उसकी फोटो ग्रैब भी कलेक्ट करें ग्रामे विकास विभाग कि ग्राम पंचयतों के साथ संबाद बना करके ग्राम बेविकास और पंचायती राजविवाग वहां पर इस कारेकरम को आयूजित करें नगर विकास विवाग भी इस बात को सुनिस्चित करें कि अगर अम्रिज सरोवर बन चुके हों तो अम्रिज सरोवरों के तट पर भी कुछ कारिकरम लोकल पारसत के नित्रित्तों में इन आयोजनों को हम कर सकेंगे उसका अपना एक मैसेज होगा और समाज के हर तबकिके मानितों को बुलाईए जितने भी ऐसे सिविल सोसाइटी से जुड़े वे नागरिक हैं उन लोगों को भी हमें इस आयोजन के साथ सामिल करना चाहिए और समाज के उन सभी लोगों को सम्मानित करना चाहिए जिनका योगदान रास्तिय सुरक्सा के ल पर यहां पर राज्यस्तर से तयार हो जाए और इसे भव्य रूप में आयुजित करने की विवस्ता की जानी चाहिए अच्छा होगा कि बेसिक सिक्सापरीसद और माद्यमिक सिक्सापरीसद के बच्चों को प्रभात फेरी निकाली जाए उस दोरान सच्छता को लेकर के जल स कारिकरमों को आगे वढ़ा सकें आखिर देश की आजादी की अमरित महचसो कारिकरम का कोई मतलब तो होना चाहिए और उसे हम कैसे आगे वढ़ा सकते हैं इस दिश से हमें इन कारिकरमों के साथ जुड़ने क्या आउ सकता है आयोजन जो दस से प्रारंब होंगे सेक्टर प करते हैं इस दोरान हमारा प्रयास होना चाहिए कि सभी सीनेर अधिकारी एक एक गदविधी कोई मॉनिटरिंग करें पेट्रोलिंग को बढ़ाएं सरारती तत्व अपनी हरकतों से बाज नहीं आएंगे जब तक आप पठोड़ता पुर्वक उनके खलाब कारवाई नहीं कर थारती हैं Milwaukee कि सरीब ब्यक्ति को अनामस्यक रूब से कोई भी ब्यक्ति परतारितनक करने पाए इन चीजों को भी हमें ध्यान में रखना होगा लेकिन जो लोग सुरक्षा के लिए खतरा बने हुए हैं उनके साथ किसी प्रकार का कोई रियाइद बरतनी के आउसिक्ता भी और इसलिए सेक्टर प्रणाली तत्का लागू करते हुए बकारीत के कारिक्रम को सभी मुस्लिम धर्म गुरूँ के साथ संबाद बना करके बेतरी इन तरीके से सांदार तरीके से सच्छता के मानकों का ध्यान रखते हुए जो पहले से ही विवस्ता बनाई गई है कि किसी सारजनिक अस्तल पर कोई बे ऐसे कारिक्रम हम नहीं होने देंगे जो अनावस्यक ट्रैफिक को जाम करता हो जो परंपरागत रूप से कारिक्रम चलते रहे हैं उन सब कुने छोड़ करके खासतोर पर जैसे कावड यात्रा निकलेगी या मोहरम के जलूस निकलेंगे अगर प्रंपरागत रूप हैं हमारा प्रया सुना चेक कावड यात्रा हो या फिर मोहरम के जलूस अस्त्र सस्त्र कोई लेकर नहीं जाएगा पहले से हम सुनिस्चित करेंगे हम संबाद बनाए फिर सूल लेकर के भी कावड यात्रा में कोई जाता है तो पहले से उसको जानकरी देनी होगी उस विवस्ता के साथ बताएगा लेकिन कोई नंगी तलवार लेकर के जाएगा इसकी अनुमती मत दीजे छूड़ा लेकर के जाएगा इसकी अनुमती मत दीजे एरगन लेकर जाएगा इसकी अनुमती मत दीजे अनावस्य ग्रूप से भावनाएं आहत नो होने करके वाली कोई भी ऐसी हरकत प्रसासन के अस्तर पर भी नहों और कावड संग हो या मोहरम के जलुस हो अस्तर सस्तर का प्रदरसन नहो ये भी हम सुनिस्षित करेंगे जिस से अस्ताने अस्तर पर किसी भी प्रकार की कोई कानून विवस्ता के साथ खिलवाड करने किस तितिन आने पाए हर एक जलुस जो भी निकले उसके निगरानी होनी चाहिए ड्राउन के माद्यम से सीसी टीवी कैमरे के माद्यम से व्यूडियो ग्राफिक के माद्यम से हमें करने में कोई संकोश नहीं करना चाहिए कावड यात्रा की जो निगरानी हेलिकाप्टर के माद्यम से होती है वो अब पूर की भाती उसी प्रकार से इस वर्ष से भी होगी हमें उसकी समिक्सा भी करनी चाहिए और जब भी उसके आउसक्ता बढ़ती है तो उसके इंसार हम सासन से उसकी परमिशन लेकर के सासन से उसकी विवस्ता लेकर के वह भी सुनिस्चित करेंगे डीजे एक निस्चित वैल्यूम में ही बजना चाहिए और संबाद बना करके हम इस बात को सुनिस्चित करेंगे हम प्रतिवंदित नहीं करेंगे लेकिन उसको संबाद बना करके एक निस्चित वैल्यूम में बजाने की परमिसन देंगे और उसमें केवल अगर कावड यात्री हैं तो कावड यात्री इस बात को सुनिस्चित करेंगे कि वे उसमें केवल भगवान सिव से जुड़ेवे भजन ही बजाएंगे कोई ऐसा भिल्मी गाना नहीं बजाएंगे जिसके कारण अनावस्यक रूप से माहोल खराब होता हो और धार्मिक भावनाएं एक सामान्य भक्त की आहत होती हो ये भी हमें कावड यात्रियों से पहले से ही संबाद बना करके उनसे आगरा करना चाहिए ऐसे ही मोहर्रम के जलूस में भी वे लोग डीजे बजाएंगे हम सुनिस्चित करें उसकी वैलियूम को कंट्रोल करें अनावस्यक रूप से ढोल और तासा बजा करके सोर गुल उतना न बचाएं जो कान फोडू हो जाए और कान फोडू विवस्ता को हमें रोकना पड़ेगा हर हाल में रोकना पड़ेगा अस्तर सस्तर का नावस्यक प्रदर्सन नहीं करेगा कोई और हर एक जितने भी ऐसे लोग होंगे जो जलूस का नित्रत्व करेंगे उनसे लिकित एफिडेविड भी आप लोग ले लेंगे स्थानी अस्तर पर पहले से बिवस्ता बना करके तो परव और तेवार में कोई खलल डालने का प्रियास नहीं करेगा उसके नाम पर सांति भंग करने का दुस्तास भी कोई नहीं करेगा आज की ये विडियो कॉन्फरेंसिंग इसलिए मैं तो पूर्ण थी और मैं चाहूंगा कि सासन अस्तर पर यहां पर सभी समंदित भिभाग इस बात को सुनिश्चित कर लेंगे कि जो बिवस्ता उनके जिम्मे है वे अपने अपने भिभागों की भी समिक्सा कर लें कोडिनेशन के माद्यम से प्रभावी डंग से इसको लागू करने की तयारी भी करेंगे और कहीं भी कानून बिवस्ता की कोई समस्याना होने पर परव और तेवारों को सांति पूर्ण और सुहार्थ पूर्ण तरीके से हम संपन्न कर सकें यहाँ हरस्तर पर हमारी पूरी तैयारी होनी चाहिए यही मुझे इस उसर पर आप सब को कहना था बात बहुत धन्यवाद चाहिए